हेलो फ्रेंड्स, आज हम सॉल्व करेंगे LT GRADE TEACHER GK.GS के क्वेश्चन आंसर। ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मेरे चैनल की सारी अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। फर्स्ट क्वेश्चन है, महमूद गजनबी का दरबारी इतिहासकार कौन था? तो महमूद गजनबी का दरबारी इतिहासकार उतबी था। फिरदौसी कौन था? शाहनामा ग्रंथ की जो रचना की थी वो फिरदौसी ने की थी और शाहनामा ग्रंथ को फारसी भाषा का महाभारत भी कहा जाता है। चंदबरदाई कौन थे? चंदबरदाई जो है वो पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि थे। सेकंड क्वेश्चन है, नेहरू राष्ट्रभक्त हैं जबकि जिन्ना राजनीतिज्ञ हैं, ये कथन किसका है? तो ये मौलाना आज़ाद का कथन है। और यह कथन किस बुक में प्रकाशित हुआ था? ये इंडिया विंस फ्रीडम में दिया गया था यह कथन। और सरदार पटेल कौन है? सरदार पटेल को लौह पुरुष भी कहते हैं। और मोहम्मद इकबाल, मोहम्मद जो इकबाल थे उन्होंने नारा दिया था, सारे जहां से अच्छा हिंदोसिता हमारा। और महात्मा गांधी, महात्मा गांधी का जो नारा था वो था भारत छोड़ो, करो या मरो या हे राम। थर्ड क्वेश्चन है, विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारत सरकार किसने स्थापित की थी? तो विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारतीय सरकार राजा महेंद्र प्रताप सिंह ने स्थापित की थी। और सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की थी। यहाँ पे इसका आंसर डी है और सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की थी। फोर्थ क्वेश्चन है, भारत का प्राचीनतम पर्वत कौन है? तो भारत का प्राचीनतम जो पर्वत है वो आपका अरावली पर्वत है। और भारत का ही नहीं, ये विश्व का भी सबसे प्राचीनतम पर्वत है। और इस अरावली पर्वत की जो सर्वोच्च चोटी है वो है माउंट आबू है। फाइव क्वेश्चन है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर आधारित है? तो ये आपका कृष्णा नदी पर आधारित है, कृष्णा नदी पे बनाया गया है। और महानदी कहाँ पर है? महानदी आपकी उड़ीसा राज्य में बहती है और महानदी पर ही हीराकुंड बांध जो है परियोजना का निर्माण कराया गया है। नर्मदा नदी कहाँ पर है? नर्मदा नदी आपकी गुजरात राज्य में है और इस नदी पे नर्मदा सागर परियोजना का निर्माण कराया गया है। और इसका आंसर सी है फाइव का। सिक्स क्वेश्चन है, सॉलिसिटर जनरल निम्न में से क्या होता है? तो ये कानूनी सलाहकार होता है, इसे महा न्यायवादी भी कहते हैं और इसकी जो नियुक्ति करता है वो राष्ट्रपति करता है।
सेवन क्वेश्चन है, आकस्मिकता निधि को राष्ट्रपति कैसे व्यय कर सकता है? तो आकस्मिकता जो निधि होता है उसे संसदीय स्वीकृति से पूर्व वो व्यय कर सकता है। एट क्वेश्चन है, भारी वाहन में डीजल का उपयोग इसलिए किया जाता है तो उच्च क्षमता और आर्थिक बचत के लिए इसका उपयोग किया जाता है। भारी वाहनों में डीजल का उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि डीजल की, डीजल जो है वो पेट्रोल की अपेक्षा सस्ता होता है, जिससे आर्थिक बचत होती है और डीजल में उच्च क्षमता भी अधिक होती है। नाइन क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व है। फोटोग्राफी में सिल्वर ब्रोमाइड का यूज होता है। टेन क्वेश्चन है, किस द्रव के एकत्रित होने पर मांसपेशियां थकान का अनुभव करने लगती हैं? तो वो है लैक्टिक एसिड। ट्वेल्व क्वेश्चन है, इलेवन क्वेश्चन है, एक वर्णधनता पुरुष एक समान महिला से विवाह करता है, वर्णधनता के लक्षण उत्पन्न होंगे उसके पुत्रियों के पुत्रों में। ट्वेल्व क्वेश्चन है, केंद्रीय औषधि शोध संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय औषधि शोध संस्थान ये लखनऊ में आपका स्थित है। शिमला में जो है आलू अनुसंधान केंद्र स्थित है। थर्टीन क्वेश्चन है, अल्लाह रखा प्रसिद्ध वादक किससे संबंधित है? अल्लाह रखा प्रसिद्ध वादक ये तबला से संबंधित हैं और सितार वादन से पंडित रविशंकर जी संबंधित हैं। फोर्टीन क्वेश्चन है, खुला विश्वविद्यालय सबसे पहले कहाँ खोला गया? तो खुला विश्वविद्यालय सबसे पहले दिल्ली में खोला गया। सॉरी, खुला विश्वविद्यालय सबसे पहले आंध्र प्रदेश में खोला गया था। ये उन्नीस सौ बयासी में आपका आंध्र प्रदेश में खुला विश्वविद्यालय खोला गया था, जबकि दिल्ली में आपका इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। तो फोर्टीन का आंसर बी है। फिफ्टीन क्वेश्चन है, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। सर्वाधिक जैव विविधता आपका उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में पाई जाती है और भारत में ये केरल राज्य में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। और केरल में कहाँ पर? शांत घाटी जो है, जिसे साइलेंट वैली भी कहते हैं, वहाँ पे सबसे ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है, साइलेंट वैली या शांत घाटी में। सिक्सटीन क्वेश्चन है, भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रभाव राष्ट्रीय क्रिया योजना प्रकाशित हुई, ये 2008 में प्रकाशित हुई। सेवनटीन क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला या फूड चेन में मानव क्या है? तो मानव प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक और तृतीयक तीनों में ही ये आता है, क्योंकि ये सर्वाहारी है। इसका आंसर होगा डी।
एटीन क्वेश्चन है, घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका आंसर है सी, मुद्रा आपूर्ति में बढ़ोतरी। इसमें क्या होता है कि मुद्रा की मात्रा जो है वो बढ़ाई जाती है, इसे ही हीनार्थ प्रबंधन भी कहते हैं। हीनार्थ प्रवर्धन भी इसे कहते हैं, प्रबंधन। नाइनटीन क्वेश्चन है, जनसंख्या के निम्नलिखित में से किस अंग को समावेशी विकास के कार्यक्रम में सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो सीमांत कृषक को शामिल किया जाता है, भूमिहीन कृषि श्रमिक को भी शामिल किया जाता है, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को भी शामिल किया जाता है, तो इन तीनों को तो शामिल किया जाता है, लेकिन अर्ध शहरी क्षेत्रों में रहने वाले व्यक्ति को शामिल नहीं किया जाता है। तो 19 का आंसर होगा डी, जो कि यहाँ सम्मिलित नहीं किया जाता, ये पूछा है। ट्वेंटी क्वेश्चन है, ऑपरेशन ग्रीन संबंधित है। ऑपरेशन ग्रीन ग्रीन जो है वो सी, आलू, टमाटर व प्याज की कीमतों में उतार चढ़ाव को रोकने हेतु से संबंधित है। ट्वेंटी वन क्वेश्चन है, गोबर धन योजना संबंधित है। गोबर धन योजना गोबर एवं ठोस अपशिष्ट के प्रबंधन से संबंधित है, इसका आंसर डी है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, कंप्यूटर में सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के अंतर्गत आते हैं, तो इसके अंतर्गत स्टोर, अर्थमेटिक और लॉजिकल यूनिट और कंट्रोल यूनिट आते हैं। सीपीयू को हार्डवेयर की दृष्टि से तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें आपका ये आएगा, फर्स्ट ये है, सेकंड ये है, थर्ड ये है। ट्वेंटी थ्री है, सी डैक का संबंध किससे है? तो सी डैक का संबंध जो है वो कंप्यूटर से है। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, women of India organic festival के तीसरे संस्करण का आयोजन एक अक्टूबर 2017 को नई दिल्ली में किया गया। इस फेस्टिवल का उद्घाटन किस मंत्रालय के द्वारा किया गया? तो इसका महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा किया गया। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, ब्रिक्स का नवा शिखर सम्मेलन के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन का सेकंड आंसर सही है। इस शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने किया, तो ये कथन यहाँ पर सही है। ट्वेंटी फाइव का बी होगा। ट्वेंटी सिक्स और twenty seven, twenty eight, twenty nine और थर्टी क्वेश्चन आपके ये मैथ के हैं। इसका आंसर आपका, इसका आंसर आपका यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेंटी सिक्स का, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ट्वेंटी सेवन का, ये आपका twenty eight, twenty nine and ये थर्टी क्वेश्चन। तो यहाँ पे ये प्रैक्टिस सेट जो है कंप्लीट हुआ। तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.